Hey guys, good morning and welcome back my channel educational rkpoint। तो चलिए मैं आपको बता दूं तो अभी qualifying marks कितनी होगी Bed में कि आप एटलीस्ट पास कर जाओगे, आपका रिजल्ट जो है सो पास वाला आएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, अगर मेरी बात अगर आप शुरू से ही जो अगर फॉलो करते हैं तो ऐसा नहीं होता। खैर चलिए, आप लोगों ने जितना देखे, ऐसा नहीं है कि आपने जितना पढ़ा उससे अत्यधिक आया है, नहीं आया है। आपने जितना पढ़ा है उतना ही आया। जीके के लेवल आप सबको पता है कि वो हमेशा कंफ्यूजिंग ही होता है, लेकिन बाकी reasoning, teaching aptitude, Hindi, English सब एज it is ही आए हैं। आपने मेहनत किया है, मॉक जैसे लगाए, मॉक से या तो दस नंबर आपके आगे आए होंगे, नहीं तो मॉक से दस नंबर पीछे आए होंगे, उससे बिल्कुल भी कम या ज़्यादा, ईमानदारी सहित अगर आपने दिया हो तो। तो ये आप खुद में जानते हैं कि आप कितने ईमानदार हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं, थर्टी फाइव परसेंट यहाँ पे है अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए। अगर आप जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपके फोर्टी टू मार्क्स होने चाहिए, तो आप पास हैं। अगर आपके पास, आप रिजल्ट पास और फेल अभी भी देख सकते हो, आपके बयालीस नंबर है ना, तो आपके रिजल्ट में लिखे रहेगा you are पास, तो बयालीस नंबर। अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो तो आपको थर्टी सिक्स मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। अगर आप बी सी, ओ बी सी वगैरह, ई बी सी, ड्राइविंग कैटेगरी, दिव्यांग कैटेगरी के होते हो तो आपको भी थर्टी सिक्स मार्क्स चाहिए। तो आपके ये थर्टी सिक्स मार्क्स, ये फोर्टी टू मार्क्स अगर है आपको तो आप पास हो, देख लीजिए रिजल्ट पास हो। लेकिन आपको भले मेरी बात बुरी लगे, लेकिन मैं आपको बता दूं तो इसमें कॉलेज नहीं मिलने वाला है, क्योंकि अभी आपको लग रहा है कि बहुत ही पेपर टफ है, तो देखिएगा ना जब वो लिस्ट निकल कर आएगा ना तो देखिएगा, हाँ हो सकता है सौ के अंदर ही रहे, सौ के अंदर है, क्योंकि पिछले बार का कट ऑफ आपका एक सौ नौ के आसपास था, एक सौ नौ या एक सौ आठ था, एक सौ नौ के या एक सौ दो या एक सौ इसी के आसपास था, एक सौ पाँच के अराउंड अंदर ही था। तो ये देख सकते हैं क्वेश्चन का लेवल पिछले बार भी डिफिकल्ट था, ऐसा नहीं है कि डिफिकल्ट नहीं था। तो एक सौ दो के आसपास था, एक सौ पाँच मैं तो कंफर्म नहीं हूँ, ऐसा एक साल तो हो गया मुझे भी भूले हुए, तो देखती हूँ, तो वही के आसपास था। सबसे पहले दो हज़ार उन्नीस में तो एक सौ ग्यारह था, ये तो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है। उसके बाद जो है सो आपका कट ऑफ थोड़ा कमा, एक सौ आठ या नौ इसी तरीके से था। तो इस बार हो सकता है कि आपको सौ रहे, नाइन्टी रहे टॉपर, कोई बात नहीं, नाइन्टी नाइन रहे, नाइन्टी फाइव रहे, क्वेश्चंस के लेवल टफ थे तो सबके लिए थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पास और फेल की थी आपकी, तो ये देख लीजिए, पहले तो आपको पता चल जाएगा कि आप पास हो या फेल हो। दो लाख है कैंडिडेट, थर्टी सिक्स थाउजेंड ही सीटें हैं, तो जाहिर सी बात है कि उसको तो आपको एलिमिनेट करना है ना, तो क्वेश्चन का लेवल थोड़ा तो हाई होगा ना। बस आपको वहाँ पे अपना दिमाग चलाना था कि कैसे कैसे आप क्वेश्चन, क्योंकि आपने जो पढ़ा था वही आया, ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ भी एक्स्ट्रा आ गया। हिंदी आपने वैसे ही एज it is पढ़ा था, बल्कि उससे कहीं उम्मीद से ज़्यादा आसान आया है। इंग्लिश चलो पैसेज ना करके कुछ और कर लेते, वो भी एज it is आया था। एंटोसाइनो डेली आप लोग पढ़ते थे, फ्रेज वगैरह डेली पढ़ते थे, तो वही सारे आए हैं। फिर रीजनिंग में आपने जो जो बनाया था, जो जो मैं बनवाई थी, बस वही से आए थे। पजल थोड़ा टाइम टेकिंग था, मैंने कहा भी था कि पजल का वो प्रैक्टिस कीजिए, लेकिन बाकी रीजनिंग ओवरऑल बहुत ही अच्छे थे। टीचिंग एप्टीट्यूड वो आपके दो चार क्वेश्चन ऐसे थे जो बीएड फर्स्ट ईयर में जब आप जाओगे तो पूछे जाएंगे, लेकिन बाकी क्वेश्चंस आपके एज it is थे। जीके थे, उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे थे जो आपने लगभग पढ़ा होगा, जैसे कंप्यूटर वाला, टमाटर में क्यों लाल रंग पाया जाता है, ऐसे कितने सारे क्वेश्चन जिसको मैंने करवाया भी था, अपने चैनल पर देखा भी होगा। तो बहुत पाँच से सात क्वेश्चन तो मैं कही ही थी कि आपको आएँगे। तो इस तरीके से आप कम से कम ईजिली तो आप 80 के आसपास तो स्कोर कर ही सकते थे। खैर छोड़िए, जो हुआ सो कुछ, अभी भी आपके पास समय है। अगर आप लोगों को लगता है कि आप यहाँ पे नहीं पास है, आप लोगों का सेफ़ स्कोर मैं बता दूँ तो जिन लोगों का भी सिक्सटी है तो उन लोग सेफ़ स्कोर में है। बाकी कैटेगरी वाइज होगी, मैं अभी नहीं बोलूँगी, कैटेगरी वाइज होगी। तो सिक्सटी स्कोर है, डीएलएड का फॉर्म अभी भी निकला हुआ है, भर लीजिए। कहीं ना कहीं कुछ तो हो जाएगा ना, वन टू फाइव तक आप पढ़ा तो सकते हो ना, क्योंकि डीएलएड में भी entrance exam है, इस बार फर्स्ट entrance exam है, इससे पहले कभी नहीं हो तो क्वेश्चन का लेवल आपका आसान रहेगा। और क्या होगा ना कि आपको कॉलेज मिल जाएंगे। तो इस तरीके से बिल्कुल वो भी बीएड की तरह ही होते हैं, डीएलएड भी। बाद में फिर कभी बीएड कर लीजिएगा, क्या दिक्कत है। तो आपको भरना चाहते हैं तो भर लीजिए, बाकी इसकी तैयारी जितनी हो सकेगी पॉसिबिलिटी मैं आपको करवाऊंगी। Thank you for watching us. I hope कि आपको कोई और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो नीचे बस कमेंट कर दीजिएगा, उस पर आपको मैं वीडियो प्रॉपर बना कर दूंगी। Thank you.